आज के क्लास में हम पढ़ेंगे वेरी और टू में अंतर और रिमूव टू, किस तरह से वाक्यों से टू को हटाकर वाक्य बनाए जाते हैं। We use very to show there is a higher degree of some quality.
It often appears with a positive meaning. किसी गुण की अधिकता को दिखाने के लिए हम वेरी का प्रयोग करते हैं और यह प्रायः पॉजिटिव मीनिंग को दर्शाता है। जैसे that is a very good movie, ये बहुत अच्छी मूवी है, अर्थात मुझे यह पसंद है। On the other hand too means there is more of the quality than you want. This shows a negative idea. दूसरी ओर टू का अर्थ उस सेंस में हम करते हैं जिसमें क्वालिटी इतना ज़्यादा हो जो हमें पसंद नहीं है, हम नहीं चाहते हैं, और यह एक निगेटिव आइडिया को प्रस्तुत करता है। जैसे that movie is too violent for me, यह मूवी इतना वायोलेंट है जो मुझे अच्छी नहीं लगती।
कुछ और उदाहरण लेते हैं। I love North Indian food, it is very spicy. मुझे नॉर्थ इंडियन फूड पसंद है, ये बहुत स्पाइसी होता है, अर्थात मुझे बहुत पसंद है। जबकि दूसरी ओर North Indian food is too spicy, इसका अर्थ हो गया कि नॉर्थ इंडियन फूड बहुत स्पाइसी होता है, इतना स्पाइसी कि मुझे पसंद नहीं है। रिमूव टू अर्थात वाक्यों से टू इस तरह से हटाना है कि उसमें अर्थ, उसके अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं हो। जैसे the news is too good to be true, यह न्यूज़ इतना अच्छा है कि यह सही नहीं हो सकता है। अब इसी वाक्य को हम टू हटा कर लिखेंगे, वह इस तरह से होगा, the news is so good that it can not be true. एक दूसरा उदाहरण लेते हैं, these mangoes are too cheap to be good, ये आम इतने सस्ते हैं कि ये अच्छे नहीं हो सकते हैं। अब हम वह टू को हटाकर इस वाक्य को लिखते हैं जिससे कि अर्थ में कोई परिवर्तन नहीं हो। These mangoes are so cheap that they can not be good. एक और उदाहरण लेते हैं, he drove too fast for the police to catch. इसे हम टू हटाते हैं इससे, he drove so fast that the police could not catch him.
प्रैक्टिस के लिए कुछ प्रश्न दे रहा हूँ, इसे वीडियो को पॉज करके खुद से बनाएँ।